Hello everyone, welcome to the my channel Biological Domain. पिछले वीडियो में हम लोगों ने cell cycle के फेजेस के बारे में देखा था कि कैसे वो इंटरफेज और एम फेज को कंप्लीट करता है, एक पेरेंट सेल से दो डॉटर सेल फॉर्म करता है। लेकिन कभी-कभी ये क्वेश्चन भी उठता है कि अगर जो सेल रिपेयर करना ना चाहे, अगर किसी के साथ ज़बरदस्ती तो है नहीं कि उसे डिवाइड करना ही करना है, तो जो सेल डिवाइड नहीं करना चाहता है वो सेल कौन से फेज में जाएगा? तो वो सेल जो है यहाँ से जी वन से डायरेक्ट वो जी नॉट फेज में चला जाएगा, जिसके बारे में हम लोगों ने थोड़ा सा पिछले वीडियो में देखा था। तो वो जी नॉट फेज में चला जाएगा, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, quiescent phase. Quiescent phase. और ये कब होता है? ये जब होता है जब सेल को डिवाइड नहीं करना है। और ये हमें आज के वीडियो में हम लोग यही देखेंगे कि ये जी नॉट फेज किस किस सेल में होता है और कौन सेल जो है रैपिडली डिवाइड करता है, कौन सेल परमानेंटली डिवाइड करना बंद कर देता है, मतलब एक समय वो ग्रो हो गया तो उसको डिवाइड करने का ज़रूरत ही नहीं है। और कौन सेल को होता है कि वो जल्दी जल्दी डिवाइड करता है और कौन सेल है कि ज़रूरत पड़ने पे डिवाइड करता है। तीन तरह का कैटेगरी होता है on the basis of division of cell, वो आज हम लोग देखेंगे। देखिए ये जी नॉट फेज है, quiescent phase जी बोलते हैं। ये हार्ट सेल और न्यूरॉन सेल, पिछले वीडियो में हम लोगों ने यहीं पे इसको एंड किया था। आज देखते हैं कि on the basis of division, on the basis of division कितने टाइप का सेल होता है। On the basis of division types of cell, types of cells. तो तीन तरह का सेल होगा। एक होगा आपका ये, अ, लेबाइल सेल, लेबाइल सेल, एक होगा स्टेबल सेल और एक होगा आपका परमानेंट सेल, परमानेंट सेल। जैसे होता है क्या है कि अगर जी नॉट से ही वो अगर उसको डिवाइड नहीं करना तो वो जी वन से आपको चला गया जी नॉट फेज में। लेकिन कभी-कभी वाइस वर्सा भी हो सकता है कि अगर वो जी नॉट से फिर डायरेक्ट वो जी वन में भी आ सकता है अगर उसको डिवाइड करना है। जैसे आप लोगों ने कभी-कभी सुना होगा कि कोई, अ, कोई व्यक्ति है और वो ज़्यादा शराब पीता है, उसका लीवर डैमेज हो गया है, लेकिन लीवर में क्या होता है, रीजनरेशन कैपेसिटी होता है, वो रिपेयर कर लेता है अपने सेल को, वो तुरंत रिपेयर कर लेगा। तो उस समय अगर वो जी, जी वन से जी नॉट में चला गया, अगर लीवर सेल यहाँ पर है उसको अभी डिवाइड करने का ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब डिवाइड करने का ज़रूरत नहीं है तो वो जी वन जी नॉट में चला गया। लेकिन जैसे ही उसको डिवाइड करने का ज़रूरत हो गया, जहाँ पे अंदर इंजरी हो गया, लीवर में इंजरी हो गया, किडनी में इंजरी हो गया, तो उस समय अगर उसको डिवाइड करने का ज़रूरत है, नया सेल बनाने का ज़रूरत है, तो वो क्या करेगा, डायरेक्ट जी वन फेज में चला जाएगा और अपना cell cycle कंप्लीट करेगा, जी वन से ए से जी टू, फिर अपना माइटोटिक फेज या मेयोसिस फेज कंप्लीट करेगा। तो उसी टाइप पे हम लोग तीन पार्ट में बांटे, लेबाइल सेल, स्टेबल सेल और परमानेंट सेल। तो लेबाइल सेल वैसा सेल है जो कंटिन्यूअसली डिवाइड करता है। ये सेल क्या करेगा, कंटिन्यूअसली डिवाइड करेगा, कंटिन्यूअसली डिवाइड। इसका रेट जो होगा स्लो होगा, लेकिन डिवाइड कंटिन्यूअसली करेगा, रेट जो होगा वो स्लो होगा। जैसे हम लोग देखते हैं कि हमारा स्किन जब इंज्योर्ड होता है तो वो तुरंत वो चीज़ ठीक हो जाता है, वो हील हो जाता है। तो वो किस में आएगा, वो तो डिवाइड कर रहा है, क्योंकि इंजरी जो है स्किन पर आउटर लेयर पे वो कभी भी हो सकती है और कभी भी उसको ठीक होना ज़रूरी है। तो इसके लिए उसका एग्जाम्पल क्या है, इसका एग्जाम्पल अगर हम देखें तो स्किन सेल, जो हमारा स्किन है, फिर जो भी आउटर लेयर है, जो भी हमारे ऑर्गन का आउटर लेयर है वो भी लेबाइल सेल में आएगा, आउटर लेयर ऑफ ऑर्गन्स। और आपका क्या आ सकता है लेबाइल सेल में, तो इसमें आपका गटवाल, गटवाल जो है, जो गट को कवरिंग करता है, जो हमारे आ, ये डाइजेस्टिव सिस्टम को कवर करता है, गटवाल्स, ये आपका हो गया। फिर ओरल कैविटी, आउटर लेयर में तो आपका सब आ गया, और ओरल कैविटी, फिर bone marrow, bone marrow is the part where the where RBC are form, you know, वहाँ पे आरबीसी का फॉर्मेशन होता है, तो ये होगा बोन मैरो। लेबाइल सेल का ये एग्जाम्पल हो गया। इसका मेन मकसद क्या है लेबाइल सेल का, वो कंटिन्यूअसली डिवाइड करते रहेगा और ये कभी भी जी not phase में नहीं जाएगा। Very important, never go in, never go in, never go in G naught phase, G naught phase में कभी नहीं जाएगा ये। और आपको क्या है, स्टेबल सेल। अब स्टेबल लेबाइल से तो आपका ये पता चल गया। अब स्टेबल, स्टेबल का मतलब वो कुछ समय के लिए स्टेबल हो गया, कुछ समय के लिए अगर उसको काम नहीं है तो वो जी नॉट, पहले जी वन से अगर जी नॉट में गया तो फिर वो जी नॉट से फिर जी वन में चला जाएगा। काम के अनुसार, जैसे मैंने लीवर सेल का जो एग्जाम्पल दिया था वो स्टेबल सेल में ही आएगा कि पहले उसको काम नहीं है तो वो डिवाइड नहीं करेगा, अगर ग्रो कर लिया है तो वो डायरेक्ट जी नॉट में चला गया, लेकिन जब भी उसको डिवाइड लगा कि ज़रूरत है डिवाइड करने का तो वो डायरेक्ट फिर जी not phase में चला जाएगा। ये लीवर सेल है तो इस ये जो डिवाइड करता है कुछ सर्टेन कंडीशन में डिवाइड करता है और कभी-कभी डिवाइड करता है, divide under certain condition, certain condition. इसका एग्जाम्पल क्या है आपका हो गया लीवर सेल, फिर इस आपका हो गया PCT, proximal convoluted tubule of kidney और एक्सेट्रा। जिसको भी इंजरी हुआ, डैमेज हुआ इंटरनल ऑर्गन को, अगर उसको लगा कि नहीं हमें रिपेयर करना है, इस चीज़ को ठीक करना है, तो उस समय वो स्टेबल सेल का वो एग्जाम्पल है, वो जी नॉट से डायरेक्ट जी वन फेज में चला जाएगा, अपना cell cycle complete करके वो फिर से रिपेयर हो जाएगा। अब बात है परमानेंट सेल। परमानेंट मतलब क्या हुआ, परमानेंट, तो वो परमानेंट सेल है तो वो हमेशा जी not phase में ही रहेगा, अगर उस वो डिवाइड ही नहीं करता, always live in G naught phase. तो अब जी not phase में है तो क्या करेगा, do not divide, do not divide. और इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है, कौन सा ऐसा सेल है जो डिवाइड नहीं करेगा, किसको डिवाइड करने का मन ही नहीं है, और कहाँ पे अगर जब इंजरी हो तो वो कभी ठीक ही नहीं हो सकता है, तो वो उसका एग्जाम्पल है आपका न्यूरॉन। ब्रेन का जो सेल होता है वो जल्दी रिपेयर नहीं होता है, इसलिए हम डॉक्टर्स बोलते हैं कि ब्रेन, ब्रेन को अच्छे से रखना चाहिए, मतलब ब्रेन में डैमेज कुछ पार्ट्स हो सकता है ठीक, लेकिन सारा पार्ट्स जल्दी ठीक नहीं होता है। तो इसका एग्जाम्पल न्यूरॉन है। फिर कार्डियक सेल आपका हुआ heart cell, heart cell is the are the busy of cell, अगर वो ना काम करे तो कुछ हो ही ना, तो लेकिन ये डिवाइड नहीं करता है, इसलिए हार्ट, ब्रेन, इस लोगों को बचा कर रखना बहुत ज़रूरी है। फिर आपका कुछ ब्लड सेल्स भी है जो डिवाइड नहीं करता है।
आज हम लोगों ने सेल टाइप्स के बारे में देखा कि on the basis of division कितने तरह के सेल हैं। कुछ डिवाइड करते हैं, कुछ कभी ज़रूरत पड़ने पे डिवाइड होते हैं, कुछ कभी डिवाइड ही नहीं करते। मतलब जब शुरू में उनका स्ट्रक्चर बन गया, वो ग्रो कर लिए तो उसके बाद वो डिवाइड नहीं करते, यहाँ तक कि इंजरी भी हो जाए तो भी डिवाइड नहीं करते। तो परमानेंट सेल वो टाइप्स है। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, जो ये लेबाइल सेल है, जो स्किन सेल है, वो डिवाइड तो कंटिन्यूअसली करता है, तो सबसे ज़्यादा डर इसी में है। क्यों? क्योंकि अगर इसका एबनॉर्मल ग्रोथ होने लगा तो फिर वो डिजीज़ का फॉर्म कर देता है। तो इसलिए लेबाइल सेल डिवाइड तो करना ज़रूरी है कंटिन्यूअसली, लेकिन इसका रेट स्लो होना चाहिए। तो इसलिए वहाँ पे क्या है, हम लोगों ने cell cycle देखा था, तो इस cell cycle में हम लोगों ने देखा था कि ये जो कंप्लीट कर रहा है तो यहाँ पे बीच-बीच में चेक पॉइंट लगा हुआ है। एक चेक पॉइंट आपका यहाँ पे है, चेक पॉइंट एक एक यहाँ पे चेक पॉइंट है, यहाँ पे मेजर चेक पॉइंट होता है। और एक चेक पॉइंट आपका हो गया जी टू फेज पास, और एक चेक पॉइंट आपका हो जाता है यहाँ पे, ये जो पी मैट है, prophase, metaphase, anaphase and telophase, यहाँ पे आपको एनाफेज के पास एक चेक पॉइंट होता है। अब बोलिएगा कि चेक पॉइंट क्या है, तो चेक पॉइंट वो है जैसे चेकिंग, अ, मतलब सही काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, सेल अच्छे से डिवाइड कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर सेल को डिवीजन का ज़रूरत ही नहीं है, लेकिन जैसे लेबाइल सेल तो कंटिन्यूसली डिवाइड करता है और उसको ज़रूरत ही नहीं है सेल डिवीजन का, लेकिन फिर भी वो डिवाइड कर रहा है, तो उस समय क्या करेगा ये चेक पॉइंट वहाँ पे चेक करेगा कि सही से वो काम कर रहा है कि नहीं, तो वहीं पे वो स्टॉप कर देगा। अगर जी जी वन फेज में ही वो स्टॉप हो गया, उसको नहीं मतलब आगे बढ़ने दिया तो वो स्टॉप हो गया, वहाँ पे अनकंट्रोल्ड ग्रोथ नहीं होगा। अगर यहाँ पे वो चेक नहीं कर पाया तो फिर यहाँ चेक करेगा, क्योंकि माइटोसिस जो डिवीजन है वो यहाँ पे होता है। तो चेक पॉइंट जैसे चेकिंग होता है, जैसे आप इसलिए इसलिए क्या मतलब चेक पॉइंट यहाँ पे भी दिया हुआ है cell cycle में, कि ताकि ट्रैफिक रूल में भी क्या है चेकिंग होता है कि कौन रूल का पालन कर रहा है कौन नहीं कर रहा है। उसी तरह cell cycle में भी सारा चेकिंग होकर वो सही से सेल डिवाइड करता है और अच्छे से काम करता है। That's all for today, thank you. अगर आपको अच्छा लगे ये वीडियो तो ज़रूर इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। Thank you.